तो आज ये सत्तर पे का अगर गेम खेल रहा है तो हम ना तो गूँगे ना हम बहरे ना हम अंधे। भाई जब आप यहाँ बोलोगे ना तो हम अपनी बात को आपसे पूछने का हमारा हक है। तो आप एससी को लड़वाएँ, आप ओबीसी को लड़वाएँ, हमारी छाती पे यो काले नाग क्यों ले रहे हो? दुष्यंत चौटाला का हाथ आज मैंने पकड़ा है, हाथ छोड़ेंगे नहीं, हाथ पकड़े रखेंगे, लेकिन आप न्याय की बात करें। सत्तर सीटें अगर आप लड़ रहे हो तो सत्तर पे कम से कम भी बीस पे अति पिछड़े को आपने चुनाव लड़वाना चाहिए।
लोकसभा चुनाव के बाद जो सबसे पहला चुनाव होने जा रहा है वो हरियाणा और जम्मू कश्मीर में होने जा रहा है। एक अक्टूबर को जो है मतदान की प्रक्रिया होगी और चार अक्टूबर को मतगणना की प्रक्रिया होगी। और अभी से गठबंधन का दौर चालू हो गया है। जो सत्ता में साथ थे जेजेपी, जननायक जनता पार्टी, आज उन्होंने घोषणा की है कि वो जो है सत्तर सीटों पे हरियाणा में विधानसभा चुनाव लड़ेंगे और बीस सीटों पे चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी, आज़ाद समाज पार्टी चुनाव लड़ेगी। हमारे साथ हैं किसान नेता हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे आप इस गठबंधन पे?
देखिए, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ। और जिस तरीके से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जेजेपी की और एएसपी की, हाँ। ये बड़ी अच्छी बात है कि भाई कॉन्फ्रेंस इन्होंने की यहाँ पे, हाँ। और दोनों पार्टियों के लोग आए हुए थे, गदागद थे, दोनों खुश थे, हाँ। चेहरे गुलाब की तरह खिलखिला रहे थे। हाँ। हमने जेजेपी के पूर्व सांसद से सवाल किया हाँ। कि सांसद जी आप ये बताएँ हाँ। कि हरियाणा के अंदर अति पिछड़ों को आप क्या दे रहे हो? जैसे मैंने हाथ मिलाया और मैंने उन्हें कहा कि देंगे देंगे, मैंने वो, वो टाल टपोल कर रहे थे, हाँ।
हाँ, हमने देखा ये।
तो मैंने हाथ छोड़ा नहीं, क्योंकि जिस तरह हमारे हरियाणा वालों की पकड़ है, या जिस तरीके से बीजेपी में बैठा था और पूरे हरियाणा के अंदर चाहे किसान आंदोलन हो, चाहे बेटियों का आंदोलन हो, चाहे महिलाओं का, छात्रों का, मजदूरों का, दलितों का, कभी सामने नहीं दिखाई दिया। ये जैसे गांव में घुसता था तो लोग इसका विरोध करते थे। आज ये मेरे को यहाँ मिल गया, जब इसका बिल्कुल बेड़ा गर्क हो लिया है, हरियाणा के अंदर दो हजार से ढाई हजार वोट नहीं आने इस आदमी को, और फिर भी हमने कहा कि चलो गठबंधन हुआ है भाई चंद्रशेखर जी के साथ में, चलो हो सकता है भाई इन्हों के अंदर की बातें हैं, हजार बातें हो सकती हैं, तो कहीं ना कहीं है। लेकिन जब मन से ही इन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सत्तर सीट पर जेजेपी लड़ेगी और बीस पे असपा लड़ेगी, तो हमारा भी मन खुश हुआ कि भाई जब तुम सत्तर पर लड़ रहा है तो भाई आज तक अति पिछड़ों को हरियाणा के अंदर कोई सीट नहीं मिली है, और ये पहले जब बना जब भी नहीं इसकी पार्टी ने दी थी, तो आज ये सत्तर पर का अगर गेम खेल रहा है तो हम ना तो गूँगे ना हम बहरे ना हम अंधे। भाई जब आप यहाँ बोलोगे ना तो हम अपनी बात को आपसे पूछने का हमारा हक है और आपने जवाब देना पड़ेगा। तू सत्तर सीट सब अपने अपने परिवार वालों को बांट दो हो और हमारे लिए कुछ भी नहीं। हमने आज इसीलिए इसको मजबूती से पकड़ा कि इसको एहसास हो कि अति पिछड़े भी जिंदा हैं और अपने हक अधिकार के लिए वो लड़ रहे हैं। ये हमारी पहली प्राथमिकता है। जिस दिन अब हमारे समाज के लोग बाहर निकल के ने मूल पिछड़े वर्ग के हो, ये तमाम लोग जो है ना आगे आ रहे हैं। और क्यों नहीं आए? जब आप राजनीतिक में हिस्सेदारी नहीं देते हो, वोट देने के लिए माँ बापों ने पैदा नहीं किया है। हम लगातार आप लोगों के नारे लगाते हैं, आप लोगों के लिए संघर्ष करते हैं, दिन रात बैनर पोस्टर लगाते हैं, और टिकट जब वितरण हो तो उस पूंजीपति आदमी को लेके आते हो। यही हाल हो रहा है अभी। अभी ये जमीन पर जाएंगे ना तब और देखेंगे, लेकिन आज हमारी बात हमने मुखरता से रखी है। इनको कहा है कि अति पिछड़ों की अगर आप अनदेखी करोगे तो किमें तो तारा सत्यानाश हो ही रहा है और नहीं हो जाएगा।
अच्छा अच्छा, आपकी बातों से लग रहा है कि जिस तरह से उनकी लुटिया डूब चुकी है, क्योंकि किसान आंदोलन में उन्होंने, हालांकि उन्होंने कहा, अभी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस में भी उनसे सवाल किया कि साढ़े सात सौ किसानों की जान गई, तब तक आप उनके साथ बने रहे, तो उन्होंने कहा कि हमने कभी किसान आंदोलन का विरोध नहीं किया, हमने रोटियां भेजी, हमने खाने भेजे और हर तरह से उनकी दवाइयाँ भेजी। हाँ, हालांकि उन्होंने उनका गठबंधन का साथ नहीं छोड़ा, चुनाव के समय छोड़ दिया। तो क्या चंद्रशेखर आज़ाद ये घाटे का सौदा कर रहे हैं उनके साथ जा जाके?
नहीं, ये चंद्रशेखर घाटे का नहीं, महाघाटे का। चंद्रशेखर जी अगर अकेला अपनी पार्टी के और जो मूल पिछड़े जो लोग हैं, जो राजनीतिक से अछूत रहे हैं, मैंने चंद्रशेखर भाई को भी कहा कि आप, आपको इस बात का पता है कि हरियाणा के अंदर जो दबंग लोग हैं, जो जमीनों पर कब्जा करने वाले हैं, जो जाति का वर्चस्व रखने वाले लोग हैं, वो आपको अभी नहीं आने देंगे। अरे कम से कम है इनको चाचा हम कह कह के हमारे बाप दादा कह कह मर गए, आप तो मत कहिए ना। आप वंचितों को, शोषितों को टिकट दें और आप आइए पाँच हजार, दस हजार, बीस हजार और अपना ग्राफ बढ़ाएं। आप क्या करते हो, जो जमीन पे जो कार्यकर्ता काम करता है उसकी अनदेखी करते हो और बाकी जब पूंजीपतियों को, इन नालायकों को, जलीलों को ले लिया के ने हमारे सामने पेश कर देते हो, अगर हमारा गठबंधन होगा। अरे गठबंधन तारा को नहीं, मिर्चपुर कांड हुआ, कौन लोग थे? यही लोग थे। बघाना कांड हुआ, कौन लोग थे? यही लोग थे। गोहाना कांड हुआ, कौन लोग थे? यही लोग हुए। जो राजनीतिक में हमारे को अगर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर है, अगर उनके संविधान के अंदर प्रावधान नहीं होता तो जो अठारह विधायक बनते हैं, दो एमपी बनते हैं ना, एक भी ना बन पाता। ये तो सौभाग्य ये है कि भाई वहां से कुछ रिलीफ मिल रही है। आज तक ये पूछना चाह रहा हूं मैं, एक टिकट भी इनके दी हो किसी ने? किसी ने ना दी। आज तक दो टिकटें बड़ी बड़ी जो पार्टियां ना उन्होंने दी, और उन्होंने भी एक कोटा जो होता ना भाई, ये कोई सवाल ना उठाए। एक कांग्रेस ने, एक बीजेपी ने, एक रामचंद्र जांगड़ा ने दी थी गोहाना से बीजेपी ने, और एक पुंडरी से एक कोई बहाना बहाना है, ये दो टिकट दी। आज तक के इतिहास के अंदर दोनों के दोनों वो जीत नहीं पाए। अति पिछड़ों को कोई टिकट नहीं मिली है, और जहां मिली उसका ये हाल हुआ है।
तो चंद्रशेखर रावण देंगे ना, वो उनके पास भी तो बीस सीटें रहेगी।
देखिए, उम्मीद है जिस हिसाब से वो इनके साथ आ रहे हैं, हमारी आशा टूट रही है। मैं 2017 से चंद्रशेखर भाई के साथ में पहला व्यक्ति हूं जंतर मंतर पे, जब इन्हें पहला प्रोटेस्ट किया था 2007 के अंदर, 17 के अंदर, उस टाइम हम वहीं मौजूद थे। तो सवाल यह है कि हम उस टाइम से लेके आज तक इनके साथ लग रहे हैं और आज चार दिन का जिसको कुछ भी जानकारी नहीं, जाति का आदमी होता है, उस आदमी को आप जो ना बड़ी बड़ी जिम्मेवारी देते हो, जो काबिलियत जिसमें है, जो लोग करने वाले हैं। अरे भाई, समाज पाँच पाँच सौ हजार, पाँच पाँच हजार देगा, दस दस हजार देगा, सक्षम है ना इतना तो। तो आप एससी को लड़वाएं, आप ओबीसी को लड़वाएं, हमारी छाती पे यो काले नाग क्यों ले रहे हो? ये तो सारे पार्लियामेंट के अंदर जा रहे हैं। अगर नहीं पार्लियामेंट में जा रहे हो तो बताओ भाई, इनका दादा उप मुख्यमंत्री बना, इसका बाप मुख्यमंत्री बना, यो मुख्यमंत्री बन रहा, एमपी इनका, एमएलए इनका। भाई हमें सारे के सारे इसी लाइन के आदमी नहीं है, हम भी पार्लियामेंट में जाना चाहते हैं, हम भी अपनी बात करना चाहते हैं।
चलिए, बहुत बहुत अच्छी बात कही आप।
तो ये ये हमारा दर्द था। दुष्यंत चौटाला का हाथ आज मैंने पकड़ा है। मैं तमाम आपके माध्यम से कह रहा हूं, ऐसे दबंग लोगों का, ऐसे एमपीओ का जिस तक हम हाथ नहीं पकड़ेंगे और टाइट नहीं पकड़ें और कहेंगे नहीं। आज उन्होंने बार बार तीन बार कहा हाथ तो छोड़ दे, हाथ तो छोड़ दे, हाथ छोड़ेंगे नहीं, हाथ पकड़े रखेंगे। लेकिन आप न्याय की बात करें, सत्तर सीटें अगर आप लड़ रहे हो तो सत्तर पे कम से कम भी बीस पे अति पिछड़े को आपने चुनाव लड़वाना चाहिए।
तो आपने सुना हिसार से जो किसान नेता हमारे साथ हैं, और क्या है आपकी राय इस बातचीत पे, आप अपनी राय हमें जरूर बताएं। मैं रंजय कुमार, कैमरामैन आशीष के साथ, National Dastak, धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।